नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे Rg technical boy YouTube channel में। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूं कि अगर आप लोग अपने Pendrive से जो भी फोटो या वीडियोस हैं वो अगर आपको laptop के अंदर लेना है, उनको copy करना है, फिर वहां से मूव करना है, तो आप ये कैसे कर सकते हो वो आज के इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो स्टार्ट करते हैं और ले चलता हूँ अपने laptop के स्क्रीन पर, वहाँ पर आप लोगों को अच्छी तरीके से समझा देता हूँ। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में जैसे कि आपको बताने वाला हूँ कि जो Pendrive की फ़ोटोज़ वगैरह हैं वो अगर आप laptop में लेना चाहते हो तो आप कैसे ले सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले अब आपको क्या करना होगा, यहाँ पर अब आपको अपना जो है कि कंप्यूटर के अंदर आना है। laptop के laptop को जब ओपन करोगे तो इसके अंदर आपको कंप्यूटर देखने के लिए मिलेगा। इसके कंप्यूटर के अंदर आप जैसे आते हो उसके बाद ये कुछ इस तरीके से खुलेगा। तो यहाँ पर आपको अपना पहले Pendrive कनेक्ट करना है अपने laptop से, जो यूएसबी पोर्ट होता है उसके अंदर आप लगा करके अपना जो Pendrive कनेक्ट कर लो। उसके बाद अब आपको उसी के अंदर ओपन करना है, ठीक है। जैसे आप लेफ्ट क्लिक करके राइट क्लिक करोगे तो इस तरीके से ओपन करना है आपको। फिर यहाँ पर आपको लेफ्ट क्लिक करना है, फिर राइट क्लिक करोगे फिर कुछ इस तरीके से आएगा। फिर यहाँ पर आपको ओपन के ऊपर फिर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर आप देखोगे सबसे लास्ट में देखने के लिए मिल रहा मिल रहा होगा आपको पैंतालीस हज़ार सब्सक्राइबर का जो मेरा स्क्रीनशॉट है वो यहाँ पर मेरे को देखने के लिए मिलता है। और इसको मैं ओपन करके आपको दिखाता हूँ, आप देख सकते हो ये हमारा स्क्रीनशॉट है। इसको हमें अगर अपने laptop में लेना है तो कैसे लेंगे, <clears throat> तो यहाँ से चलिए इसको हम कट करते हैं। कट करने के बाद यहाँ पर अब आपको एक बार राइट क्लिक करना है अपने माउस में, उसके बाद फिर कुछ इस तरीके से आएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर copy के ऊपर क्लिक करना है। अगर कट के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ से वो कट हो जाएगा, हमारे Pendrive से कट हो जाएगा। और अगर आप copy करोगे तो आपके laptop के अंदर भी आ, मतलब यहाँ से अगर आप copy करते हो तो laptop और यहाँ पर भी आपका रहेगा, दोनों जगह रहेगा। अगर कट करते हो तो सिर्फ laptop में रह जाएगा, क्योंकि हम यहाँ से Pendrive से इसको कट कर देते हैं तब। तो अभी हम laptop के अंदर आएंगे, जिस भी लोकल डिस्क या फिर जो जिस भी डिस्क के अंदर आपको रखना हो उसके अंदर रख सकते हो। तो मैं माई डाटा के नाम से एक डिस्क है मेरी, तो इसके अंदर मैं रखना चाहता हूँ, तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद फिर अब आपको यहाँ पर किसी फोल्डर के अंदर आपको photo अगर रखना है जा करके तो वहाँ पर जा सकते हो, या फिर डायरेक्ट आप यहाँ पर भी पेस्ट कर सकते हो। तो अभी चलिए हम कोई एक फोल्डर ओपन करते हैं। जैसे मैं न्यू फोल्डर ओपन कर लेता हूँ और ओपन करता हूँ। ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पर आने के बाद अब आपको यहाँ पर क्या करना है, पेस्ट कर देना है यहाँ पर, ठीक है। जैसे आप राइट क्लिक करोगे तो ये पेस्ट हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हो हमारा जो स्क्रीनशॉट है वो यहाँ पर पेस्ट हो चुका है कुछ इस तरीके से। सो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ यार इस वीडियो को लाइक करके हमारे इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाना कि आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले मिल सके।